हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग, स्वागत है आप सबका SHIVKRUPA CLASSES पर। मैं महेश सर आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग SSC CHSL exam 2023 के 17 मार्च आज शिफ्ट में पूछे जाने वाले जीके जीएस व करंट अफेयर्स के अति संभावित महत्वपूर्ण प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। दोस्तों, ये वीडियो हमारा आपके एग्जाम में पूछे जा रहे प्रश्नों के लेवल व प्रश्नों के टॉपिक्स का पूरी तरह से एनालाइज करके बनाया गया एक महत्वपूर्ण वीडियो है। तो दोस्तों, आप लोग इन्हें कॉन्सेंट्रेट होकर सॉल्व करें। क्वेश्चंस कम सही होने पर पुनः प्रश्नों का रिवीजन करें ताकि आप लोग भी अपने एग्जाम में अच्छे से अच्छा परफॉर्मेंस कर सकें। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय न लेते हुए हम लोग 17 मार्च आज शिफ्ट में पूछे जाने वाले अति संभावित महत्वपूर्ण प्रश्नों को सॉल्व करना शुरू करते हैं। दोस्तों, क्वेश्चन नंबर वन है हमारा, गणगौर महोत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा गणगौर महोत्सव राजस्थान राज्य में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी करंट अफेयर्स का है दोस्तों, बारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन 2023 कहाँ आयोजित होगा? कौन सा दोस्तों? बारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन 2023 कहाँ आयोजित होगा? तो ये नाडी में आयोजित होगा, फिजी गणराज्य में, जो कि दोस्तों फिजी गणराज्य देश में पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फीफा क्लब विश्व कप 2023। क्वेश्चन को ध्यान से सुनने का प्रयास कीजिए क्योंकि दोस्तों काफ़ी खेल जगत के क्वेश्चंस हम लोग मिसयूज हो जाते हैं। दोस्तों क्वेश्चंस कई तरह के बनते हैं खेल जगत के, आप लोग जानते हैं बहुत सारे दोस्तों खेल हैं जिसमें अलग अलग हैं दोस्तों, एकल है, डबल है, महिला है, पुरुष है। तो दोस्तों यहाँ से बिल्कुल हम कॉन्सेंट्रेट होकर आप प्रश्नों को समझने का प्रयास करें। क्वेश्चन है, फीफा क्लब विश्व कप 2023 कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो ये मोरक्को में आयोजित किया जाएगा। कहाँ पे? मोरक्को में। नेक्स्ट क्वेश्चन, दूध से क्रीम निकालने में कौन सा बल लगता है? तो कौन सा बल लगता है दोस्तों? अपकेंद्रीय बल। दूध से क्रीम निकालने में अपकेंद्रीय बल लगता है। आगे चलेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो ये नई दिल्ली में स्थित है। भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान नई दिल्ली में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यूरिया में नाइट्रोजन की प्रतिशत मात्रा होती है तो कितनी? 46% होती है। नेक्स्ट, दूरबीन का आविष्कार किसने किया था? तो इसका आविष्कार गैलीलियो ने किया था। किसने? गैलीलियो ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्कूल चलो अभियान का प्रारंभ वर्ष है तो कौन सा दोस्तों? सन 2000 से ये लागू किया गया था, स्कूल चलो अभियान। नेक्स्ट क्वेश्चन, नीति आयोग के नए सीईओ कौन बने हैं? सीईओ माने होता है दोस्तों चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर यानी मुख्य कार्यकारी अधिकारी। अध्यक्ष वर्तमान प्रधानमंत्री होते हैं, आप लोग जानते हैं, चाहे वो योजना आयोग हो या नीति आयोग हो। तो दोस्तों सीईओ कौन है? तो परमेश्वरन अय्यर है। Very very most important question है दोस्तों। नेक्स्ट, आगरा शहर की स्थापना किसने की थी? तो सिकंदर लोदी ने की थी। किसने? सिकंदर लोदी ने। ऐसा भी पूछा जाता है दोस्तों कि आगरा शहर को किसने बसाया था, तो भी हमारा आंसर सिकंदर लोदी ही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पीतल किन धातुओं का मिश्रण है? तो ये तांबा व जस्ता का मिश्रण है। रिपीटेड क्वेश्चन है, पूछा जा चुका है दोस्तों, आप लोग जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना हुई थी अट्ठारह दिस-, अट्ठाईस दिसंबर अठारह सौ पचासी में। यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा चुका है दोस्तों कि इस समय जो 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी में कांग्रेस की दोस्तों स्थापना की गई थी, उस समय दोस्तों इसके प्रथम जब अधिवेशन हुआ था टोटल कितने सदस्य थे? तो दोस्तों हमारा आंसर आया था 72 मेंबर्स थे। कितने? 72। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन है दोस्तों, वायुमंडल में वायुमंडल के सबसे निचली परत को क्या कहते हैं? तो क्षोभ मंडल कहते हैं। वायुमंडल का सबसे निचला कौन सा परत है दोस्तों? क्षोभ मंडल है। यहीं पे बादल बनते हैं और इसी मंडल में वर्षा होती है। इस, इसके बाद दोस्तों समताप मंडल मिलता है, जो कि दोस्तों वायु जेट सेवाओं के लिए आदर्श स्थिति के लिए माना जाता है, वायुयान जेट सेवाओं के लिए। और सप्ताह समताप मंडल के ही ऊपरी हिस्से में ओजोन परत का विस्तार है, ये भी पूछा जाता है दोस्तों। तो ओजोन परत किस मंडल में पाया जाता है पूछा जा चुका है, तो इस समताप मंडल में। इसके ऊपर दोस्तों हमारा पड़ता है मध्य मंडल। मध्य मंडल के ऊपर दोस्तों आयन मंडल है, जो कि रेडियो किरणों के प्रसारण के लिए जाना जाता है, और सबसे ऊपरी हिस्से में बहिर्मंडल है। ये क्वेश्चन और बनता है दोस्तों, वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा में कौन सी गैस पाई जाती है? तो नाइट्रोजन है। और जो ओजोन परत है दोस्तों, ये हमारी सूर्य से निकलने वाली अल्ट्रावायलेट किरणों से रक्षा करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, फीफा महिला फुटबॉल विश्व कप 2023। क्वेश्चन ध्यान से सुनिएगा, फीफा महिला फुटबॉल विश्व कप 2023 कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो ये ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में आयोजित किया जाएगा। एक चीज़ और ध्यान दीजिएगा, ये दोस्तों फाइव फीफा महिला विश्व फुटबॉल विश्व कप का नौवां संस्करण है। कौन सा? नौवां है। नेक्स्ट क्वेश्चन, योसांग त्यौहार किस राज्य में मनाया जाता है? तो ये मणिपुर राज्य में मनाया जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट, सबसे बड़ा लिखित संविधान किस देश का है? तो भारत का है। आप लोग जानते हैं भारत विश्व का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश भी है और यहाँ दोस्तों भारत विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भाखड़ा नांगल परियोजना किस नदी पर निर्मित है? तो ये दोस्तों सतलज नदी पर निर्मित। लोकेशन की बात करें तो पंजाब राज्य होगा। अगला क्वेश्चन, हरिजन पत्रिका का संपादन किसने किया था? तो महात्मा गांधी ने किया था। आगे चलेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मिसेज वर्ल्ड 2022, आप लोग जानते हैं मिस इंडिया वैसे ही मिस वर्ल्ड होता है। तो दोस्तों मिसेज यानी कि वर्ल्ड 2022 का खिताब किसने जीता है? तो ये दोस्तों सरगम कौशल है। ये मिस होना चाहिए दोस्तों, मिसेज लिख गया है। मिस वर्ल्ड 2022 का खिताब किसने जीता है? तो सरगम कौशल है, जो कि जेके यानी कि जम्मू कश्मीर की हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सत्यशोधक समाज की स्थापना किसने की थी? तो ज्योतिबा फूले ने की थी। सत्यशोधक समाज की स्थापना ज्योतिबा फूले ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, आर्यभट्ट उपग्रह को कब लॉन्च किया गया? तो 19 अप्रैल 1975 को लॉन्च किया गया था। Next question, forward bloc party की स्थापना किसने की थी? सही आंसर होगा सुभाष चंद्र बोस ने। नेक्स्ट, शिमला समझौता किन दो देशों के मध्य हुआ था? तो ये हुआ था भारत व पाकिस्तान के मध्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन, कालीबंगा भारत के किस राज्य में स्थित है? आप लोग जानते हैं हड़प्पा कालीन स्थल है कालीबंगा, ये भारत के राजस्थान राज्य में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जमशेदपुर किस नदी के तट पर स्थित है? तो ये स्वर्ण रेखा नदी के तट पर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान आप लोग जानते हैं भारत का प्रसिद्ध दोस्तों राष्ट्रीय उद्यान है, जो कि एक सिंह वाली गहने के लिए जाना जाता है और यह दोस्तों भारत के असम राज्य में स्थित है। आगे चलेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, संविधान के किस भाग में पंचायती राज व्यवस्था का प्रावधान किया गया है? तो दोस्तों भाग नौ है, पूछा जा चुका है। दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को सबसे पहले राजस्थान के नागौर जिले से शुरू की गई थी। उसके बाद दोस्तों यहाँ से और भी क्वेश्चन बने हैं। तिहत्तरवां संविधान संशोधन इसी से संबंधित है, किससे? पंचायती राज से। उसके बाद दोस्तों बलवंत राय मेहता का नाम आप लोग जानते हैं, इन्होंने ही त्रिस्तरीय पंचायती राज का सुझाव दिया था। वो है दोस्तों ग्राम पंचायत, क्षेत्र पंचायत अथवा ब्लॉक, वहाँ जिला पंचायत। और भारतीय संविधान के अनुच्छेद 40 जो कि डीपीएसपी यानी कि direct principle of state policy के अंतर्गत आता है दोस्तों, इसमें प्रावधान किया गया है कि दोस्तों राज्य चाहे तो पंचायती राज व्यवस्था को लागू कर सकता है। तो कौन से आर्टिकल में? 40 में है। अगला क्वेश्चन, सरकारी आयोग किससे संबंधित है? तो ये केंद्र राज्य संबंध से है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या है? तो ये रेटिनॉल है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पुरुषों के फीफा विश्व कप मैच में, ध्यान दीजिएगा, पुरुषों के फीफा विश्व कप मैच में अंपायरिंग करने वाली विश्व की पहली महिला कौन बनी है? तो ये स्टेफनी फ्रोपार्ट हैं, जो कि फ्रांस से संबंधित है, यानी कि फ्रांस की रहने वाली हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जनरल साइंस का, क्यूरी किसकी इकाई है? तो ये रेडियो सक्रियता की है। नेक्स्ट क्वेश्चन करंट का, प्रसिद्ध टेम्पलटन पुरस्कार 2022 किसने जीता है? क्वेश्चन एक बार फिर से पढ़ेंगे, प्रसिद्ध टेम्पलटन पुरस्कार 2022 किसने जीता है? तो ये जीते हैं दोस्तों फ्रैंक बिलजेक ने। कौन? फ्रैंक बिलजेक। आगे चलेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किस विटामिन के कमी से रक्त का थक्का नहीं बनता? तो ये विटामिन के है। यहाँ से कई क्वेश्चन बनते हैं दोस्तों जो एक साथ पूछे जाते हैं बार बार घुमा घुमा के। दोस्तों ये क्वेश्चन बनता है कि हीमोफीलिया रोग से ग्रसित व्यक्ति में कौन से विटामिन की कमी होती है? तो विटामिन के। ये क्वेश्चन और बनता है दोस्तों कि रक्त का बहना बंद नहीं होता या हीमोफीलिया रोग से ग्रसित व्यक्ति में रक्त का बहना बंद नहीं होता, ये कौन से विटामिन की कमी के कारण? तो विटामिन के। यानी कि दोस्तों हम लोग कह सकते हैं कि हीमोफीलिया रोग से ग्रसित व्यक्ति में विटामिन के की कमी होती है। विटामिन के की कमी होने के कारण दोस्तों यानी कि जो हीमोफीलिया रोग होता है उसे ग्रसित व्यक्ति में रक्त का थक्का नहीं बनता है और रक्त का थक्का न बनने के कारण खून का बहना बंद नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, डीएनए आरएनए आप लोग जानते ही होंगे का प्रमुख कार्य क्या है? बार बार पूछा गया दोस्तों डीएनए का प्रमुख कार्य तो आनुवंशिक क्रियाओं का संचालन करना। नेक्स्ट, विटामिन सी का रासायनिक नाम पूछा जा रहा है दोस्तों तो एस्कॉर्बिक अम्ल, ये का भी हो गया है और सी का भी हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मौर्य शासक अशोक ने कलिंग पर कब आक्रमण किया था? तो दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। नेक्स्ट, भारत के नए चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ यानी कि सीडीएस कौन बने हैं? तो अनिल चौहान है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान की आठवीं अनुसूची में भाषाओं की संख्या है कितनी दोस्तों ये बताना है, तो बाईस भाषाएं। सातवीं में दोस्तों शक्तियों के बंटवारे के संबंध में दी दिया बात की गई है, यानी कि ये दो बार पूछा भी जा चुका आपके एग्जाम में दोस्तों। अभी संविधान की सातवीं अनुसूची की, जिसमें वर्णन है संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची का। संघ सूची में कानून बनाने का अधिकार केंद्र की संसद को है, राज्य सूची में राज्य के विधानमंडल को है, समवर्ती सूची में कानून बनाने का अधिकार दोस्तों केंद्र की संसद व राज्य विधानमंडल दोनों को है। लेकिन अगर किसी भी विषय पर केंद्र की संसद व राज्य के मंडल के बीच में विवाद उत्पन्न होता है तो केंद्र की संसद के द्वारा बनाया गया कानून मान्य होगा। किसमें? समवर्ती सूची में। एक क्वेश्चन और बनता है दोस्तों, शिक्षा को किस अनुसूची किस सूची में रखा गया है? तो ये समवर्ती सूची का विषय है। पुलिस व्यवस्था भी बार बार पूछा जाता है, ये दोस्तों राज्य सूची का विषय है, ये चीज आप ध्यान रखेंगे। आठवीं अनुसूची हम लोग देख चुके दोस्तों, सातवीं हमारी इससे संबंधित थी, आठवीं भाषा से संबंधित है। टोटल कितनी भाषाएं हैं? बाईस। अगला क्वेश्चन देखेंगे, पाक जल संधि को अलग करती है तो ये भारत एवं श्रीलंका को अलग करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आरबीआई की स्थापना कब हुई थी? तो एक अप्रैल 1935 को। आगे चलेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके एग्जाम में पूछ पूछा जा चुका है, भूकंपीय तरंगों को किस यंत्र से मापा जाता है? तो सिस्मोग्राफ से मापा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आगा खां कप किस खेल से संबंधित है? तो ये हॉकी से है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मेघालय के किस जिले में सबसे ज्यादा वर्षा होती है? तो मौसिनराम है विश्व में सबसे ज्यादा दोस्तों, आप लोग जानते ही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय ओलंपिक संघ यानी कि आईओए की पहली महिला अध्यक्ष कौन है? तो यह है पीटी उषा, आप लोग जानते होंगे इनका नाम, जो कि एथलीट से संबंधित है। नेक्स्ट, पंजाब के वर्तमान में मुख्यमंत्री कौन है? तो भगवंत मान है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संसद के संयुक्त अधिवेशन को कौन बुलाता है? तो राष्ट्रपति बुलाते हैं। थोड़ा सा बात करेंगे यहाँ पे दोस्तों, संसद के संयुक्त अधिवेशन को बुलाने का अधिकार, संसद के संयुक्त अधिवेशन को संबोधित करने का अधिकार व संसद के निचले सदन यानी कि लोकसभा को भंग करने का कार्य, ये तीनों कार्य राष्ट्रपति के द्वारा किए जाते हैं। लेकिन जब दोस्तों अध्यक्षता की बात होगी यानी कि संसद के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता किसके द्वारा की जाती है, तब आपका राइट आंसर लोकसभा अध्यक्ष होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, राष्ट्रीय विकास परिषद यानी कि एनडीसी नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो उन्नीस सौ बावन में हुई थी। आगे चलेंगे हम लोग।
अगला क्वेश्चन है दोस्तों, फ्लाइंग सिख के नाम से कौन प्रसिद्ध है? तो ये मिल्खा सिंह है। मोस्ट इंपॉर्टेंट जीडी में पूछा जा चुका है। नेक्स्ट, नीली क्रांति का संबंध किससे है? तो मत्स्य उत्पादन से है। अगला क्वेश्चन, देवधर ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? तो ये क्रिकेट से है। और इस वीडियो का दोस्तों last question, football tournament FIFA विश्व कप 2022, फुटबॉल टूर्नामेंट यानी कि फीफा विश्व कप 2022 किसने जीता है? तो अर्जेंटीना ने जीता है और इसका आयोजन स्थल दोस्तों कतर में किया गया था। तो ये थे दोस्तों इस वीडियो के टॉप एमसीक्यूज के प्रश्न जिसको हम लोगों ने यहाँ पे सॉल्व किए हैं। उम्मीद है दोस्तों आप सभी लोगों ने सॉल्व किए होंगे और देखे होंगे कि यहाँ से आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। तो दोस्तों इसी तरह के वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल SHIVKRUPA CLASSES से जुड़ें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे द्वारा दिए जाने वाले सभी वीडियोस आप क्रम से सबसे पहले देख सकें। तो मिलते हैं दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियोस के साथ। Thanks for watching.